प्रिय विद्यार्थियों बीए पार्ट सेकंड ईयर इतिहास विषय के विद्यार्थियों हेतु प्रस्तुत वीडियो का विषय है फिरोज शाह तुगलक की नीतियों का मूल्यांकन। देखिए, जो समकालीन इतिहासकार हुए हैं जियाउद्दीन बर्नी और शमशेष राज अफीफ, इन दोनों ने ही फिरोज शाह तुगलक को सल्तनत काल का एक आदर्श मुस्लिम शासक माना है। अपने ग्रंथों में उन्होंने फिरोज शाह तुगलक की प्रशंसा की है और इस्लामिक दृष्टिकोण से उसे एक आदर्श शासक घोषित किया है। साथ ही एल्फिंस्टन और हेनरी इलियट जैसे विदेशी इतिहासकारों ने फिरोज तुगलक के कार्यों की समीक्षा करते हुए उसे सल्तनत काल का अकबर तक कहा है। किंतु फिरोज तुगलक के बारे में उपर्युक्त इतिहासकारों द्वारा दिया गया यह मत पूरी तरह से सही नहीं है, क्योंकि फिरोज तुगलक के द्वारा कुछ ऐसे कार्य भी किए गए जो किसी रूप में भी सही नहीं माने जा सकते, जिन कार्यों के बड़े विनाशकारी परिणाम हुए और तुगलक साम्राज्य के पतन में उनका विशेष योगदान रहा। फिरोज तुगलक के ऐसे कार्यों की विवेचना हम अलग अलग तीन चार बिंदुओं के माध्यम से करेंगे। तो उसमें से पहला जो बिंदु है वो हम सैनिक सुधार को ले सकते हैं। फिरोज शाह तुगलक द्वारा सैन्य व्यवस्था में खासतौर पर दो सुधार किए गए। पहला सुधार था उसका सैनिकों को वेतन के बदले जागीरें देना और दूसरा था सेना में पदों को वंशानुगत करना। फिरोज के इन दोनों कार्यों के फलस्वरूप सेना की शक्ति में वृद्धि होने के बजाय वह पूर्ण रूप से अशक्त और दुर्बल हो गई तथा <clears throat> जब तेरह सौ अट्ठानवे ईस्वी में तैमूर लंग का भारत पर आक्रमण हुआ तो तुगलक सेनाएँ उसका मुकाबला नहीं कर पाई। तो ये फिरोज शाह तुगलक के द्वारा जो सैन्य व्यवस्था में परिवर्तन किया गया, जिसे हम सुधार नहीं कह सकते, केवल परिवर्तन कह सकते हैं, उनके दुष्परिणाम आगे आने वाले समय में हमें देखने को मिले। दास प्रथा। फिरोज तुगलक ने दास तुगलक को दास रखने का बड़ा शौक था। उसके द्वारा लगभग एक लाख अस्सी हज़ार दास नियुक्त किए गए तथा उनकी देखभाल के लिए एक पृथक से विभाग दीवान बंदगान स्थापित किया गया। फिरोज तुगलक के ये दास राज्य पर अनावश्यक आर्थिक बोझ ही बन गए थे, बल्कि यह फिरोज तुगलक के बाद राजनीतिक दृष्टि से भी बड़े प्रभावशाली हो गए थे। उन्होंने फिरोज तुगलक के बाद उसके उत्तराधिकारियों के समय में राजनीति में हस्तक्षेप किया। उसके फलस्वरूप सल्तनत में राजनीतिक अस्थिरता व्याप्त हो गई। इस प्रकार ये दास भी तुगलक साम्राज्य के पतन में सहायक सिद्ध हुए।
तीसरा हम देखें फिरोज शाह तुगलक की धार्मिक नीति। फिरोज तुगलक दिल्ली सुल्तानों में सर्वाधिक कट्टर सुल्तान माना गया है धार्मिक दृष्टि से। उसके द्वारा बड़ी संख्या में हिंदू मंदिरों व मूर्तियों को तोड़ा गया। उसने पहली बार ब्राह्मणों पर भी जजिया लगा दिया। हिंदुओं को सार्वजनिक रूप से अपने होली, दीपावली आदि त्योहारों को मनाने पर प्रतिबंध लगाया गया। जैसा कि उसकी स्वयं की आत्मकथा फुतुहात फिरोज शाही से हमें ज्ञात होता है कि उसने हिंदुओं को धन और पदों का लालच देकर मुसलमान बनाने का प्रयास भी किया। फिरोज तुगलक की इस हिंदू विरोधी नीति के फलस्वरूप उसके विरुद्ध हिंदुओं में गहरा असंतोष व्याप्त था और चूँकि हिंदू बहुसंख्यक संप्रदाय था और एक बहुसंख्यक संप्रदाय का विरोध मोल लेना पड़ा फिरोज शाह तुगलक की नीतियों के कारण आगे आने वाले सुल्तानों को। अगला बिंदु हम ले सकते हैं भ्रष्टाचार को। फिरोज तुगलक द्वारा प्रशासन के क्षेत्र में जो अत्यंत उदार नीति अपनाई गई और उसने भ्रष्टाचार को रोकने के बजाय सैनिक व असैनिक विभागों में जिस प्रकार भ्रष्ट अधिकारियों को प्रश्रय प्रदान किया, उसके फलस्वरूप उसके शासनकाल में भ्रष्टाचार अपनी चरम सीमा पर पहुँच गया और प्रशासन तंत्र बिल्कुल पंगु हो गया था। इस प्रकार फिरोज शाह तुगलक के उपर्युक्त अनेक ऐसे कार्य थे जिनका निश्चित रूप से तुगलक साम्राज्य के पतन में महत्वपूर्ण योगदान रहा था। किंतु साथ ही हमें यह ध्यान रखना चाहिए कि फिरोज तुगलक के कुछ कार्य ऐसे थे जैसे जनता पर करों का बोझ हल्का करना, सिंचाई के लिए नहरों का निर्माण करवाना, सार्वजनिक हित के अनेक कार्य करवाना, जिसने निश्चित रूप से जनता को काफ़ी लाभ पहुंचाया। और साथ ही केवल फिरोज तुगलक की नीतियाँ ही तुगलक साम्राज्य के पतन का एकमात्र कारण नहीं थी, इसके अतिरिक्त अनेक ऐसे कारण भी थे जो तुगलक साम्राज्य के पतन <clears throat> में मुख्य कारण साबित हुए। धन्यवाद।